योग आयुर्वेद में आपका पुनः स्वागत करता हूं एक नई औषधीय जानकारी के साथ। तो दोस्तों, मैं आज आपको एक ऐसी औषधि बताने वाला हूं जिसके प्रयोग से सांस संबंधी विकार, पेशाब बढ़ाने वाली, कुष्ठ को दूर करने वाली, बुखार में प्रयोग करने वाली और किडनी सूजन, बवासीर, दस्त, हिचकी, जुकाम, आँखों की रोशनी, उल्टी, शारीरिक कमजोरी को यह दूर करती है। शरीर में किसी भी प्रकार की आई कमजोरी या खून की कमी को यह दूर करती है। जी हाँ, तो मैं बात कर रहा हूँ इस मकोई की। तो ये काली मकोई है, आप देख लें, ये हमें गांव के बाहर रोड के किनारे या खाली पड़ी जगहों में आपको देखने को मिल जाती है। ये साल के बारह मास आपको मिलती है। तो इस मकोई की दो प्रजातियां होती हैं ज़्यादातर आपको ये ब्लैक मकोई और दूसरी इसमें से जिसकी रेड फल आते हैं उसको रेड मकोई के नाम से जानते हैं। तो आप कुछ इस मकोई को पहचान लें। तो इस मकोई के पत्ते कुछ मिर्ची के पत्ते के समान हरे रंग के होते हैं और इसके फूल आकार में छोटे और सफ़ेद रंग के होते हैं। इसके फल लगभग आठ मिलीमीटर व्यास के होते हैं। इसमें सालों भर फूल और फल लग सकते हैं। फल कच्चा होने पर हरा और पक जाने पर लाल, पीला और बैंगनी रंग का दिखता है, जो रसदार होता है। इसके बीज बहुत सारे छोटे, चिकने और टमाटर के बीज के जैसे होते हैं। ये त्रिदोषक होती है। ये वात, पित्त और कफ से मुक्ति दिलाने में फ़ायदेमंद होता है। ये इसकी प्रकृति चिकनी और थोड़ी सी गर्म होती है। स्वाद में कसैला और कड़वा होने से पित्त को और कफ से छुटकारा दिलाने में मदद करती है। तो इस मकोई को भी हम क्षेत्रीय भाषाओं में अलग अलग नामों से जानते हैं। इसका बॉटनिकल नाम सोलमन अमेरिकनम है और इसको हिंदी में मकोय, छोटी मकोय, इंग्लिश में गार्डन नाइटशेड, संस्कृत में काकमाची कहामाशी, उर्दू में मकोय, पंजाबी में काकमाच, गुजराती में पिडलू, तमिल में मनकटली, बंगाली में कानमाची गुड़ कमाई, नेपाली में पेरेगोलबेरा आदि नामों से जानते हैं। आप इस आप अपने क्षेत्र में इसको किस नाम से जानते हैं और इसका प्रयोग कौन सी बीमारी में करते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जाके ज़रूर बता सकते हैं। इस मकोय का प्रयोग हम बहुत सारी बीमारियों को दूर करने के लिए कर सकते हैं। अगर आपके मुंह में छाले हैं, मुंह पका बीमारी है, तो आप इनके पत्तों को ले लें और मुंह में चबाते हैं। दिन में दो बार चबाने से आपके मुंह के छाले चले जाते हैं। आपके शरीर पर कहीं भी फोड़ा या फुंसी होती है तो आप इनके पत्तों को तोड़ लें और सिलबट्टे पे पीसकर इसका पेस्ट बना लें और वो पेस्ट आप फोड़ा फुंसी पर बांधते हैं तो फोड़ा फुंसी फूट जाता है और सूजन भी ख़त्म हो जाती है।
बालों को काला करने में मकोय का आप प्रयोग कर सकते हैं। आप इनके बीजों से तैयार तेल एक से दो बूंद नाक में डालते हैं तो आपके बाल काले और घनेरे हो जाते हैं। सिर का दर्द ठीक करने के लिए आप इनके पत्तों को तोड़ लें और उसका रस निकालकर थोड़ा सा गर्म कर लें और दो दो बूंद आप कान में डालते हैं तो आपके कान संबंधी रोग और सिर दर्द में तुरंत फ़ायदा हो जाता है। जिन बच्चों के दांत निकलने में परेशानी होती है या कठिनाई का सामना करना पड़ता है, वो बच्चे इन मकोय के पत्तों का रस घी या तेल में बराबर मात्रा में मिला लें और मसूड़ों पर मसलते हैं तो बच्चों के दांत बिना दर्द के ही निकल आते हैं। खांसी होने पर आप इस मकोय की पत्तियों का साग बनाकर खाते हैं तो आपकी खांसी भी चली जाती है। पेट के रोगों के लिए मकोय भी बहुत फ़ायदेमंद होती है। आप इस मकोय के पत्ते, फल और डालियों का सत्त निकाल लें और दो से आठ ग्राम की मात्रा में दिन में तीन बार आप सेवन करते हैं तो आपके पेट में पानी भरना, जलोदर रोग जैसी बीमारी में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। उल्टी या वोमिटिंग रोकने के लिए आप इस मकोय का 10 से 15 मिलीलीटर रस में 125 mg से 250 mg सुहागा मिला लें और इसको पिला देते हैं तो उल्टी बंद हो जाती है। लीवर विकार या पीलिया होने पर आप इस मकोय का 10 से 15 मिलीग्राम मकोय का पंचांग, जड़, तना, पत्ता, फूल, फल आदि का रस नियमित रूप से पिला देते हैं तो आपका लीवर का बढ़ना, पीलिया या लीवर पर स्वेलिंग आदि समस्या से छुटकारा मिल जाता है। दिव्य फार्मेसी का एक काढ़ा आता है जो सर्पकल्प के नाम से मिलता है, उसमें पुनर्नवा, मकोय और भूमि आंवला आपको देखने को मिल जाते हैं, तो आप वो भी यूज कर सकते हैं। किडनी विकारों में किडनी पर सूजन, किडनी में दर्द या पेशाब का रुक रुक के आना, ऐसी समस्याओं में आप इस मकोय का 10 से 15 मिलीग्राम अर्क रोज पिला देते हैं तो आपकी किडनी की सूजन या दर्द, पेशाब का रुक रुक के आना या जलन के साथ आना आदि समस्याएं दूर हो जाती हैं। हाई ब्लड प्रेशर या हार्ट डिजीज़ होने पर आप इस मकोय के पत्ते, फल और डालियों का सत्त निकाल लें और दो से आठ ग्राम की मात्रा में आप दिन में दो से तीन बार पिला देते हैं तो आपका हृदय रोग जैसी समस्याएं ठीक हो जाती है और आपका बीपी भी नॉर्मल होने लगता है। आपके शरीर पर कहीं भी खाज, खुजली, एक्जिमा होने पर आप इनकी पत्तियों को तोड़ लें और उनका पेस्ट बनाकर वहाँ लगा देते हैं तो आपके खाज, खुजली या एक्जिमा जैसी बीमारियों में काफ़ी चमत्कारी फ़ायदा होता है।
जिन लोगों को नींद नहीं आती है, रात भर जगते रहते हैं, ऐसे लोगों के लिए इस कागमाची की जड़ को आप उखाड़ लें और साफ़ कर लें और इसका काढ़ा 10 से 20 मिलीलीटर की मात्रा में आप पिला देते हैं थोड़े गुड़ के साथ, तो आपको नींद अच्छी आने लगती है और अनिद्रा की समस्या दूर हो जाती है। जिन लोगों को प्यास अधिक लगती है, पानी बहुत अधिक मात्रा में पीते हैं, ऐसे लोग इस मकोय के फलों को और फूलों का काढ़ा बनाकर सेवन करते हैं तो उनको अधिक प्यास लगना की समस्या दूर हो जाती है। आपके अंग विशेष पर सूजन होने पर आप इन मकोय के फलों को पीसकर सुखा लें और थोड़ा सा गर्म करके लेप कर देते हैं तो आपके शरीर पर होने वाली सूजन या किसी अंग पर होने वाली सूजन दूर हो जाती है। तो इस मकोय के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, तो आप इन मकोय का प्रयोग करें और इसका फ़ायदा उठाएं। तो इस मकोय की महत्वपूर्ण जानकारी हम यहीं समाप्त करते हैं और अब कल हम फिर मिलेंगे एक नई औषधीय जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।